हेलो बच्चों, कैसे हैं सब लोग? तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि JEE Main 2021 में किस तरीके से अच्छे मार्क्स लाए जाएं और किस तरह से इस एग्ज़ाम को क्रैक किया जाए, रैंक कैसे इंप्रूव की जाए, ये चीज़ हम बात करने वाले हैं। तो किसी भी एग्ज़ाम या किसी भी गोल को पूरा करने के लिए जो सबसे पहला स्टेप होता है वो होता है प्रॉपर प्लानिंग। तो प्लानिंग हमें पहले करनी है, उसके बाद हम एक्शन पे आएंगे। तो प्लानिंग में जो सबसे पहला काम है वो ये है कि आज से शुरू होते हुए जो एग्ज़ाम आपको देना है इसमें आप टोटल कितने डेज़ रिमेनिंग है वो काउंट कीजिए। डेज़ काउंट करने के बाद आप ये काउंट कीजिए कि how many topics are there you have to study. ठीक है, सपोज़ कीजिए कि हमारे पास जो है 120 डेज़ हैं और टोटल टॉपिक जो है हमारे पास 60 है। ठीक, इसका मतलब अगर हम देखें तो दो दिन हमें हर टॉपिक को मिलने वाले हैं। ठीक है, अगर हमारे पास आज से शुरू होते हुए 90 टॉपिक्स हैं और 90 ही डेज़ है तो इसका मतलब हमें पर डे वन टॉपिक चूज़ करना है। ठीक, अब ऐसा तो नहीं है कि सभी टॉपिक जो हैं वो इक्वल वेटेज के हों या इक्वल लेंथ के हों। ठीक, तो हम क्या करेंगे, हम किसी एक दिन जो है वो दो टॉपिक एक साथ कर सकते हैं और किसी एक दिन पूरा एक टॉपिक अलग से, जो बड़ा टॉपिक हो उसको हम पूरा एक दिन दे सकते हैं। अगर छोटे टॉपिक हों तो हम उसको एक दिन में दो कर सकते हैं। जैसे मैं ये बात ये सोच के कर रहा हूँ कि 90 डेज़ हैं और 90 ही टॉपिक्स हैं हमारे पास, इसका मतलब पर डे एक टॉपिक का एवरेज हमें पढ़ना है। तो हम क्या करेंगे कि बड़े टॉपिक को जो है ज़्यादा समय दे सकते हैं, छोटे टॉपिक एक साथ जो है दो कर सकते हैं हम किसी एक दिन। ठीक है, इससे ये हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर टॉपिक को हमें दो दिन मिल जाए और छोटे टॉपिक को हम जल्दी फिनिश कर लें। अब आपको है बिल्कुल एक डिस्क्रिप्टिव वे में एक टाइम टेबल बनाना है कि हर दिन आप कौन से टॉपिक करने वाले हैं, ये आपकी स्टडी चेयर के सामने होना चाहिए। तो ये गोल डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है, प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें क्या होता है हमें डे टू डे पता रहेगा कि आज मुझे टॉपिक पढ़ना था, ये फिनिश करना था और आज मैं इसे नहीं कर पाया, तो हमें ये पता रहेगा कि हम अपने गोल से कितना जो है पीछे चल रहे हैं और हमें अपनी स्टडी की रफ्तार बढ़ानी होगी। ठीक, अगर आप बिल्कुल बिना किसी प्लानिंग के पढ़ते हैं तो आप हो सकता है कि 70-80% टॉपिक कर पाएँ, जो कि सफिशिएंट नहीं है। तो हमारा गोल ये होना चाहिए कि 100% टॉपिक हमें JEE Main के पहले करके जाने हैं, क्योंकि पेपर जो होता है वो पेपर इजी लेवल का होता है, इतने ज़बरदस्त क्वेश्चन उसमें आते नहीं हैं। तो आपको ये कोशिश करनी है कि आप हर टॉपिक पढ़ के जाएं। हो सकता है कि उस टॉपिक के शुरुआती चीज़ों को आप पढ़ के गए या बहुत बेसिक लेवल का क्वेश्चन उस टॉपिक से पूछ लिया, जो कि आपकी एक या दो दिन की तैयारी से भी हो सकता है आप अटेम्प्ट कर दो। तो ये हमारा पहला मकसद रहेगा कि प्लानिंग बहुत परफेक्ट होनी चाहिए, डे टू डे जो है प्लानिंग हमारे पास होनी चाहिए कि हम कितना अपने गोल के साथ कंप्लीट कर रहे हैं। तो कोशिश ये करें कि सिंक्रोनाइज रहें, जहाँ जिस डे पर जिस टॉपिक्स को पढ़ना है किसी भी हालत में वो टॉपिक आपका छूटना नहीं चाहिए। ये हमारा पहला जो है वो टारगेट रहेगा।
नेक्स्ट जो है, अगर हम इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो सेकंड स्टेप हमारा यह है कि identify your strength and weakness. इसका मतलब ये है कि कुछ टॉपिक आपके ऑलरेडी बहुत अच्छे होंगे, कुछ टॉपिक आपके वीक होंगे। तो हमें क्या करना है, ऐसे टॉपिक्स की लिस्ट बनानी है जो आपके स्ट्रॉन्ग है, और ऐसे टॉपिक की एक ही लिस्ट में आप ये कर सकते हैं कि टॉपिक्स के आगे जो है स्ट्रॉन्ग या आप वीक या आप एवरेज लिख सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो टॉपिक हमारे बहुत ही ज़्यादा वीक है हमें उन पर ज़्यादा एम्फेसिस करना है, ठीक है। हमें वीक टॉपिक्स की लिस्ट बनानी है और उन पर एम्फेसिस ज़्यादा करना है। अब ये पॉइंट मैं क्यों बोल रहा हूँ कि एम्फेसिस ज़्यादा करना है, क्योंकि जो टॉपिक आपके वीक हैं अगर हमने उन पे एक या दो दिन लगा दिए तो हो सकता है कि उस टॉपिक से आसान क्वेश्चन पूछा जाए और हम उस क्वेश्चन को कराएं, ठीक है। तो जो टॉपिक आपके नहीं पढ़े हुए हैं या बहुत वीक हैं उनको आप जो है स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करें, क्योंकि जो आपके स्ट्रॉन्ग टॉपिक है उनमें तो आपके करने के चांसेस हैं ही, लेकिन वीक टॉपिक में भी आप क्वेश्चन कराएं तो फिर आपका ओवरऑल स्कोर बढ़ेगा, ठीक है। आसान पेपर में स्ट्रेटजी ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस हमें करके जाना चाहिए। जो टफ एग्ज़ाम है उनमें आप कम टॉपिक करके जा रहे हैं और वो बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल पे करके जा रहे हैं तो सफिशिएंट है, लेकिन आसान लेवल के पेपर में आपको टॉपिक सारे करे हुए होने चाहिए। तो ये हमारा सेकंड स्टेप है कि identify your strength and weakness, ठीक। अब मेन चीज़ पे आते हैं अपन कि हमें अब थर्ड स्टेप पे काम करना है, वो है एक्शन। प्लानिंग हमने कर ली, वीकनेस या स्ट्रेंथ हमने पहचान ली, अब मेन काम है कि हमें एक्शन पे आना है, ठीक है। तो एक्शन की शुरुआत हमेशा होती है बहुत सिंसियरिटी और रेगुलर शेड्यूल के साथ। तो हमें करना क्या है कि हर दिन जो है तीन स्लॉट बनाने हैं, चार घंटे का हर एक स्लॉट होना चाहिए, यानी टोटल आप मिनिमम बारह घंटे की स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो आपका मकसद ये होना चाहिए कि जैसे अगर आप सुबह आठ बजे बैठे तो मैं आपको बारह बजे ही उठना है, मतलब पूरे चार घंटे की सिटिंग कंटिन्यूसली होनी आवश्यक है। तो अगर आप टुकड़ों में पढ़ रहे हैं, एक घंटा पढ़ लिया फिर रेस्ट कर लिया, तो इफेक्टिवली जब आप देखेंगे टोटल करके हर डे में, ठीक है, तो वो स्टडी आपकी इफेक्टिवली नहीं आएगी। तो हमें क्या करना है, हमें एक डायरी बनानी है जिसमें हम डेली के स्टडी आवर्स को काउंट करेंगे, और डेली स्टडी आवर्स हमारे बारह घंटे से कम नहीं होने चाहिए, ये आप समझ लें। तो बारह घंटे के स्लॉट्स, जो चार घंटे का स्लॉट है, ऐसे तीन स्लॉट निकालने हैं, सिटिंग कंटिन्यूस चाहिए। जब आप कंटिन्यूस सिटिंग करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, क्योंकि आप उसमें बहुत सारा कंटेंट एक साथ पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आइडियली आप क्या कर सकते हैं, जैसे अगर मान लो आप सुबह का एक स्लॉट ले लें तो आप आठ से बारह तक लगातार पढ़ें, ठीक है। उसके बाद आप जो है एक बजे अगर मान लीजिए आप खाना वाना खा के दो बजे तक रेस्ट किया तो दो से छः आप लगातार पढ़ें और उसके बाद जो है आप शाम को जो है आठ से बारह लगातार पढ़ें। तो बीच में आपको गैप भी मिल गया जिसमें आप थोड़ा रेस्ट कर सकते हैं, टीवी देख सकते हैं, थोड़ा सा टहल सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको बारह घंटे मिनिमम निकालने हैं, ठीक है। अगर आप अगर आप बैठ सकते हैं तो इससे ज़्यादा भी निकालें आप, ठीक। ये मेरा सजेशन होगा, पर मिनिमम बारह घंटे आवश्यक हैं। अब इस इंटेंस जो एग्ज़ाम का शेड्यूल है, जो आने वाला एग्ज़ाम है, तो इसमें बारह घंटे कम से कम आपको चाहिए चाहिए। इसके बाद आपको क्या करना है, जब आप किसी टॉपिक को पढ़ रहे हैं तो make very short notes for revision, ठीक है। वेरी शॉर्ट नोट्स का मतलब ये है कि आप एक या दो पेज में उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन या फार्मूले लिख लें। ऐसा ना हो कि आपको बहुत डिस्क्रिप्टिव नहीं लिखना है, ठीक है, पूरी थ्योरी नहीं लिखनी, आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो लिखने हैं और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको डे टू डे जो है कंटिन्यूसली पढ़ने हैं। जैसे सपोज कीजिए आपने चार घंटे में एक टॉपिक पढ़ा, शॉर्ट नोट्स आपने एक या दो पन्ने का बनाया, तो रात को सोते समय आप इसको केवल दस मिनट में रिवाइज कर सकते हैं। ऐसी फाइल बनाइए जिसमें ये सारे शॉर्ट नोट्स एक साथ हों, तो जब भी आप फील फ्री महसूस करें तो इन शॉर्ट नोट्स को पढ़ने लग जाए। तो रिवीजन बहुत बड़ी की है सिलेबस को समझने के लिए और अच्छे मार्क्स लाने के लिए। तो अगर आप कहें कि इन सब चीज़ों में एक मैजिकल टूल कौन सा है, तो वो है वेरी शॉर्ट नोट्स। आप खुद देखेंगे कि अगर आप इन चीज़ों को बार बार पढ़ रहे हैं, एक टॉपिक के शॉर्ट नोट्स को पढ़ने में आपको दस मिनट लगेगा, ठीक है। दस मिनट वाले शेड्यूल आप कई बार करेंगे, ठीक है, दस बार पंद्रह बार, तो आप एकदम से देखेंगे कि आपको टॉपिक का जो अंडरस्टैंडिंग है, जो ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग है, वो बहुत आसानी से आपको जो है टॉपिक समझ में आ गया और आपको फील आना जरूरी है टॉपिक का, फील आ जाएगा तो आप कर जाओगे, ठीक है। अगला मैं बोल रहा हूँ कि JEE main क्रैक करने के लिए आपको एनसीईआरटी बुक बहुत केयरफुली पढ़नी है, एक एक लाइन ढंग से पढ़नी है, ठीक है। यानी फोरमोस्ट जो हमारा पहला टारगेट है पढ़ने का वो है एनसीईआरटी बुक, ठीक। तो एनसीईआरटी बुक को बहुत ध्यान से पढ़ें, उसके अंदर के सोल्ड एग्जाम्पल को ध्यान से पढ़ें और जो क्वेश्चन एनसीईआरटी के लास्ट में दिए हुए हैं वो आप डेफिनेटली करें, ठीक है। तो पहला हमारा गोल ये होना चाहिए एनसीईआरटी थोरोली आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक। जो टॉपिक आपके बहुत वीक हैं उनमें तो स्पेशली ये चीज़ बहुत काम करेगी कि मान लो आप बहुत समय दे भी नहीं पा रहे हैं मान लो प्रैक्टिस के लिए, और आप मिनिमम ये चीज़ करके गए एग्जाम में, तो मुझे मेरा पक्का विश्वास है कि सिक्सटी परसेंट ऐसे टॉपिक होंगे जिनमें आप क्वेश्चन कर आओगे जो आपका वीक पोर्शन है। तो एनसीईआरटी मान लीजिए कि JEE Main के लिए एक सबसे बड़ा टूल है क्रैक करने के लिए। अब जब आप एनसीईआरटी कर चुके हैं तो नेक्स्ट हमारा होगा गोल कि आप लास्ट फाइव ईयर के JEE Main के क्वेश्चंस करें, ठीक है। इससे आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिनमें से क्वेश्चन पूछ रहा है जेई वो आपको पता चलेगा। तो ये दूसरी एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है कि JEE Main के क्वेश्चंस करने हैं। अब बात आती है कि जब आप क्वेश्चंस कर रहे हैं तो आपको करते समय ये फील होगा कि कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिनके क्वेश्चंस आप नहीं अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, तो इस केस में आपको केवल उन्हीं टॉपिक्स के वीडियो देखने हैं। यानी अभी आपके पास इतना समय नहीं है कि आप पूरे वीडियो देख सकें, तो वीडियो केवल उन्हीं टॉपिक्स के देखने हैं, सब टॉपिक्स की बात कर रहा हूँ मैं। मैं सब टॉपिक्स की बात कर रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए केमिकल काइनेटिक्स में आपको दिक्कत आती है फर्स्ट ऑर्डर के क्वेश्चंस करने में, तो आप केवल फर्स्ट ऑर्डर से रिलेटेड वीडियो ही देखें, तो उसी से जो है आपका जो वीकनेस है वो दूर होगी और समय भी ख़राब नहीं होगा। तो केवल वीडियो वही देखने हैं जिनमें आपको दिक्कत आ रही है क्वेश्चन सोल्व करने में। अब मैं बात करता हूँ कि अभी चूँकि यहाँ इस समय चूँकि कोविड वाली सिचुएशन है तो ऑफलाइन क्लासेस में आप जा नहीं पा रहे हैं, तो अब बच्चा कैसे तैयारी करे? तो बच्चे की तैयारी करने के हमारे पास दो मोड हैं, एक तो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं और एक Live classes हैं। ठीक, रिकॉर्डेड क्लासेस जो है मेरी मेरे ख्याल से जब आपके पास बहुत कम समय बचा हो एग्ज़ाम के लिए तो recorded classes are better than live classes. इसका कारण क्या है मैं आपको बताता हूँ। रिकॉर्डेड क्लासेस में जैसे मैंने कहा कि आपको किसी टॉपिक में हर सब टॉपिक को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं है, केवल आप वही सब टॉपिक देखोगे जिसमें आपको वीकनेस फील हो रही है। अब ऐसा संभव है केवल जब आपके पास पहले से रिकॉर्डेड वीडियोस हों और उनमें पूरा एक डिस्क्रिप्शन हो कि इस लेक्चर में ये वाला कंटेंट कवर्ड है। अब ऐसा केस Live class में नहीं होता है। उसका कारण क्या है कि Live class जब शुरू होता है तो टीचर को पता नहीं होता है कि भाई मैं क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ। स्पेसिफिकली तो एक जनरल टॉपिक लिख दिया कि अबाउट बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है, या अबाउट कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो हमें एक स्पेसिफिक टॉपिक चाहिए और वो भी जब टीचर Live class में आ रहा है तो वो जनरल सभी बच्चों के हिसाब से आ रहा है, लेकिन हो सकता है कि जिस टॉपिक पे वो वीडियो चल रहा हो या क्लास चल रही हो वो टॉपिक आपका स्ट्रांग हो, वो देखने की आवश्यकता ही नहीं हो। तो ऐसे केस में आप समय ख़राब ना करें, आपको केवल वही वीडियो देखने हैं जो आपकी वीकनेस है, जिनमें आपको समझना है। ठीक, अब दूसरी बात है रिकॉर्डेड क्लासेस क्यों बेटर है, क्योंकि इसमें एक ऑर्गेनाइज कंटेंट है, हर टॉपिक सब टॉपिक्स में डिवाइडेड है, हर वीडियो का एक कंटेंट लिखा हुआ है। जैसा कि हमारी ऐप अगर आप लेंगे तो उसमें आपको दिखाई देगा कि हर टॉपिक में सब टॉपिक के आगे, हर वीडियो नंबर के आगे उसका कंटेंट जो कवर्ड है वो लिखा हुआ है। तो आप क्या करेंगे, जो कंटेंट आपका वीक है, जिसमें समझने में दिक्कत आती है, आप उसी वीडियो को चला के देखेंगे ताकि आपका समय खराब ना हो। तो प्री डिफाइंड कंटेंट होना चाहिए, ऑर्गेनाइज कंटेंट होना चाहिए। अगली बात यह है कि avoid avoid live classes on YouTube. अब अभी जो है वो बहुत ज़बरदस्त ट्रेंड ये चला हुआ है कि यूट्यूब पे Live classes चलती है। पहली चीज़ तो आप समझ लीजिए कि Live classes जो यूट्यूब पे चल रही है, बहुत सारे लोग उनको सिर्फ ब्रांडिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, कारण क्या है कि सारी क्लासेस लाइव नहीं है यूट्यूब पर, केवल टीचर वहाँ आएगा, थोड़ा टॉपिक पढ़ाएगा, उसके बाद कहेगा कि सब्सक्राइब टू our channel या हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ आपको जो है पूरे कोर्स मिलेंगे जो कि एक सब्सक्रिप्शन प्लान के थ्रू मिलते हैं।
तो पूरी क्लासेस आपकी Live classes जो है, पूरे सिलेबस की Live classes यूट्यूब पे नहीं है, वो केवल डेमो लेक्चर्स है। और डेमो लेक्चर जो है वो ब्रांडिंग के लिए यूज़ किए जा रहे हैं, यानी उनमें बहुत सारा समय टीचर ख़राब कर रहे हैं। कैसे ख़राब कर रहे हैं कि बच्चों का नाम ले रहे हैं पहले दस मिनट, उसके बाद पाँच मिनट रुक रहे हैं कि चलो यार और बच्चों को आने दो, ठीक है, तो और बच्चे ज्वाइन करेंगे तब तक टीचर बैठा रहेगा, या बीच बीच में दूसरी बकवास कर रहे हैं, बच्चों का नाम ले रहे हैं, बच्चों का कमेंट उटपटांग जो कमेंट आ रहे हैं उनको पढ़ रहे हैं, उनके बारे में चर्चा करने लग गए। तो ये मेरे ख्याल से ये एक रेगुलर क्लास नहीं है। जैसे हमने इतने सालों तक Kota के इंस्टीट्यूट में पढ़ाया, तो मुझे याद है कि हम जब क्लास में घुसते थे तो क्लास में हम इंस्टीट्यूट का नाम कभी नहीं लेते थे, बिकॉज बच्चा जो आ गया ऑलरेडी वो ब्रांडिंग के थ्रू आया है, वो ऑलरेडी बैठा हुआ है फेथ के साथ, तो हमें ये बताने की जरूरत ही नहीं है कि हम किस इंस्टीट्यूट में पढ़ा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे यूट्यूब पे हर टीचर को बार बार बताना पड़ रहा है कि मैं इस इंस्टीट्यूट को बिलोंग करता हूँ और अब आपको इसका कस्टमर बन रहा है, बनना है। तो ये जो ब्रांडिंग हो रही है Live classes के थ्रू, ये टोटली गलत है, ये टाइम वेस्ट है बिल्कुल, और बच्चों को इससे बचना चाहिए। दूसरी बात, यूट्यूब पे जब आप लेक्चर देख रहे हैं तो वहाँ डिस्ट्रैक्ट होने का बहुत बड़ा खतरा है। यानी आप एक क्लास कर रहे हैं, बगल में दस और क्लासें चल रही है, दस और सजेशंस आ रहे हैं, ठीक है, आपने जो है रैंडम किसी और सजेशन पे क्लिक कर दिया, वहाँ ये भी हो सकता है कि बगल में जो है मदारी का जो है खेल चल रहा हो और मदारी का खेल पे आपने क्लिक कर दिया, अब आप बंदर का डांस देखने लग गए हो, ठीक है। तो डिस्ट्रैक्ट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं अगर आप यूट्यूब से क्लासेस ले रहे हैं। दूसरी बात, वहाँ पे खिचड़ी पकी हुई है। अगर आप फिजिक्स में कोई टॉपिक डालेंगे तो दस लेक्चर्स आएंगे, दस अलग अलग फैकल्टीज आएंगे। तो अब आप किसी भी मूवी को जो है मल्टी हीरो बना के गारंटी नहीं कर सकते कि सक्सेस हो जाएगी। तो किसी भी टॉपिक में या किसी भी सब्जेक्ट में, आप केमिस्ट्री में अगर आप दस टीचर्स को फॉलो कर रहे हैं तो वो आपके सक्सेस की गारंटी नहीं है, बल्कि आपका टाइम वेस्ट है। तो होना क्या चाहिए कि आप पर्टिकुलर एक टीचर पकड़ो और साल भर उसी से पढ़ो। अब आपको दूसरे टीचर से पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये सबसे अच्छा तरीका है, जो आपको बेस्ट लगता है उससे पढ़ लो आप। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप दस पंद्रह अलग अलग टीचर से पढ़ रहे हैं, अभी आज इसका वीडियो देखा, कल उसका वीडियो देखा। तो यूट्यूब को मेरे ख्याल से बच्चे को टोटली अवॉइड करना चाहिए अगर वो जेई और नीट के एग्ज़ाम में सक्सेसफुल होना चाहता है तो। ये बात आप जो है बिल्कुल गांठ बांध के जो है लिख लीजिए कि ये बहुत हानिकारक है बच्चों के लिए, और ये पेरेंट्स को भी समझना चाहिए कि इसको जल्दी से जल्दी स्टॉप करने की आवश्यकता है। दूसरी चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि यूट्यूब पर मैंने बहुत सारे टीचर्स के लेक्चर देखे, तो जो न्यू जनरेशन टीचर हैं they are teaching like a salesman, यानी कि वो कम उम्र के जो लड़के हैं उन्होंने किसी इंस्टीट्यूट पर पढ़ाया नहीं है, उन्होंने किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ाया नहीं है, बड़े बैचेस नहीं लिए हैं, 300 बच्चों को एक साथ ऑफलाइन क्लास में हैंडल नहीं किया है उन्होंने, ठीक, तो उनको पता नहीं है कि कैसे पढ़ाना है। They are just attracting new students to their portal. तो वो क्या कर रहे हैं कि इस तरीके से पढ़ा रहे हैं जैसे यार दोस्त पढ़ाते हैं। तो एक टीचर का जो डिग्निटी है कि टीचर को इस तरह से पढ़ाना चाहिए कि बच्चा जो है उसके प्रभाव क्षेत्र में रहे और कॉन्सेंट्रेट होकर देखे। लेकिन टीचर को ऐसा नहीं पढ़ाना चाहिए कि वो दोस्त की तरह बिहेव कर रहा है या फूहड़ कॉमेडी कर रहा है, ठीक है। ऐसे भी टीचर हैं जो कि मतलब नामी टीचर हैं, लेकिन बच्चों से जो है ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं कि मतलब यहाँ पे आपको लड़कियों से डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए या मतलब लड़कों से नहीं होना चाहिए। मतलब ये वीडियो मैंने देखे हैं, तो ये मेरे ख्याल से एक टीचर के लिए उचित नहीं है कि इस तरह के टॉपिक पे बात करें। We should concentrate only on the content. तो कंटेंट जो है वो कंटेंट नहीं दिया जा रहा है। जैसे यूट्यूब पे आप देखोगे तो टीचर जो है नए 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 जो टीचर हैं वो यार दोस्त की तरह पढ़ा रहे हैं, ठीक है। और उनका जो पढ़ाना है वो मैंने देखा कि जो चीज़ हम 10 मिनट में पढ़ाते थे उस चीज़ को वो एक घंटा पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो उससे फील गुड तो होगा, जिस बच्चे को कुछ भी नहीं आता उसे वो कुछ तो सीखेगा। लेकिन आप ये खुद सोचिए कि जिस सिलेबस को हम 100 घंटे में करते हैं, अगर ये बंदा 1000 घंटे में करवाएगा तो वो टाइम कहाँ से लाओगे आप? तो ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी चीज़ को एक्सपेंड करते हुए खींच के रबड़ की तरह हम पढ़ा रहे हैं तो वो बहुत अच्छा है बच्चे के लिए, वो फील गुड फैक्टर है। तो ऐसी चीज़ों से हमें बचना है, ठीक है। जो सेल्समैन टाइप अप्रोच है वो नहीं होनी चाहिए। तो हमें ऐसी चीज़ों से बचकर और अपनी पढ़ाई पे ध्यान दें, और ये मेरा सजेशन है। अगली चीज़ पे मैं आना चाहता हूँ कि अगर, अगर हम यहाँ पे जो है इसके बाद जब हम पढ़ रहे हैं तो पढ़ने के बाद हमें क्या करना है, हर टॉपिक का जो है टेस्ट देना है। अब टॉपिक के टेस्ट कहाँ अवेलेबल है? सबसे पहले तो मैं आपको ऑफर कर रहा हूँ कि न्यूक्लियॉन के प्लेटफॉर्म पे आपको ये सारे टेस्ट फ्री अवेलेबल है। टेस्ट का मतलब ये है कि कोई भी टॉपिक, जैसे आपने केमिकल काइनेटिक्स फिनिश किया, आपको लग रहा है कि नहीं ये मेरा टॉपिक अच्छा है, तो वहाँ पर आपको एक टेस्ट मिल जाएगा जो आप एक घंटे में दे सकते हैं और अच्छे क्वालिटी के Kota coaching के सेलेक्टेड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो आपको ये सारे क्वेश्चंस फ्री अवेलेबल है न्यूक्लियॉन प्लेटफॉर्म पे। तो आप हर टॉपिक को फिनिश करने के बाद उसका टॉपिक वाइज टेस्ट दीजिए, उससे आपको स्ट्रेंथ और वीकनेस का बहुत अच्छे तरीके से एनालाइज कर पाएंगे आप। अब अगला पॉइंट ये है कि अभी एग्ज़ाम जो है बहुत जल्दी आने वाला है, लेकिन अच्छी बात यह है कि आपको चार अटैम्प्ट एक साल में दिए जा रहे हैं, तो किसी तरह का स्ट्रेस नहीं लेना है। अगर एक एग्ज़ाम ख़राब हो गया तो दूसरे में आपके पास चांस बचा हुआ है और आप उसको अच्छा कर सकते हैं। तो हमें कोई स्ट्रेस नहीं लेना इस मोमेंट पे। इस बार नए पैटर्न में आपके पास एक चॉइस और है कि आप कुछ क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। अगर किसी पर्टिकुलर मान लीजिए कि टेन परसेंट सिलेबस ऐसा है जो आपका वीक रह गया जिसमें आपको क्वेश्चन नहीं आते, तो आपको जो है क्वेश्चन छोड़ने की आज़ादी है, तो ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट हो सकता है।
इसके बाद जब पूरी तैयारी के दौरान आपको करना है, वो करना है कि focus more on question solving. केवल थ्योरी के लेक्चर देखने से काम नहीं चलेगा। अगर एक बच्चा ये सोचे कि मैं यूट्यूब पे या किसी ऐप पर केवल मैं लेक्चर देखता रहूँ, थ्योरी पढ़ा रहे हैं टीचर वो करता रहूँ, ठीक है, या फिर क्वेश्चन सॉल्विंग के वीडियोस देखता रहूँ, उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। ये सबसे बड़ा फ़ायदा होने वाला है जब आप खुद कॉपी पेन लेकर क्वेश्चंस को सोल्व करें। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन सॉल्विंग पे एम्फेसिस करना है और यही सबसे बड़ा सीक्रेट है एग्जाम में सक्सेसफुल होने का। लेक्चर्स हज़ारों अवेलेबल हैं, लेकिन लेक्चर्स को देखने के बाद हर बच्चा सक्सीड नहीं कर सकता। तो हमें ध्यान रखना है कि एग्ज़ाम जो है उसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हमें जितने हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे वही हमारे लिए सबसे बड़ा मददगार होगा इस एग्ज़ाम में। तो focus more on question solving. अब अगली चीज़ है कि study only from faculties taught in Kota. ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं ऐसा देख पा रहा हूँ, पहली चीज़ तो ये देख लीजिए आपकी Kota जिस चीज़ लिए फेमस है वो है इसका कंटेंट। तो मैंने यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जिनके पास कंटेंट नहीं है, सिर्फ स्टाइल है। स्टाइल है तो केवल वो जो है अपना जो है एक यंग एज का एक एनर्जी के थ्रू पढ़ा रहे हैं बच्चों को और बच्चों को अट्रैक्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर आप at the end of session देखेंगे तो जो कंटेंट पे जोर देगा, जिसने कंटेंट पढ़ा होगा बच्चे ने, वही सक्सेसफुल होगा। तो चूँकि Kota का ट्रेंड ये रहा है कि हम ज़्यादातर सारे टीचर जो हैं वो कंटेंट पे जोर देते हैं, यानी कि हमें पढ़ाना है बहुत सारा सिलेबस और हम उन चीज़ों को जो है कि किसी टॉपिक को दस मिनट देना है तो दस मिनट ही देंगे, किसी को ज़्यादा टाइम चाहिए तो ज़्यादा टाइम देंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि हम दस मिनट के टॉपिक को एक घंटा पढ़ाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि हमें सिलेबस ख़त्म करना है। लेकिन जिन लोगों को पता नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है कि सिलेबस कैसे ख़त्म होता है, वो रैंडमली इस तरह के छोटे छोटे टॉपिक लेके उन पर बच्चों को भ्रमित करते रहेंगे। तो भ्रमित होने से बचें और मेरी सलाह ये है कि Kota के फैकल्टी से पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि अब अवेलेबल है। अब आपको Kota के फैकल्टीज बहुत सारे अवेलेबल हैं चैनल्स पे और अलग ऐप्स पे, तो उन पे उनके थ्रू आप पढ़ सकते हैं घर बैठे। अब मैं आपको बेस्ट ऑफ लक बोलता हूँ आपके एग्ज़ाम के लिए। आप इसके लिए जो है बहुत बेहतरीन करें, जो आपकी क्षमता है उससे ज़्यादा करें, तो आपका कंपटीशन माना कि सबके साथ है, लेकिन सबसे बड़ा कंपटीशन आपका खुद के साथ है। आपको ये देखना है कि मैं अपनी सामर्थ्य के हिसाब से बेस्ट दे पा रहा हूँ या नहीं दे पा रहा हूँ। अगर आपने अपनी सामर्थ्य का बेस्ट दे दिया तो भी आप काफ़ी लोगों से आगे बढ़ जाओगे। तो आपका कंपटीशन जो है दूसरों के साथ भी है और अपने साथ भी है। तो आप दूसरों के कंपटीशन को तो डिटरमाइन नहीं कर सकते कि वो कहाँ चल रहे हैं, लेकिन आप अपने कंपटीशन को देख सकते हैं, खुद के साथ कंपटीशन कर सकते हैं कि मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ या नहीं दे रहा हूँ, मेरी क्षमता कितना करने की। अगर मेरी पचास परसेंट लाने की, मार्क्स लाने की क्षमता है तो मैं थोड़ा एफर्ट और मारूँ, साठ लाऊँ, साठ वाला सत्तर के लिए कोशिश करे, और यही एक सबसे बड़ा जो है वो मोटिवेशन रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में इसको शेयर कीजिए।
अगर Nucleon Kota के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं Nucleon I T J Kota dot com, या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं support at Nucleon plus dot com, या आप हमें कॉल करें। धन्यवाद।